अम्मा, भूख लगी है।
कहाँ से लाऊं खाना मेरे बच्चे? पूरे गाँव में सूखा पड़ा है, किसी के घर में अन्न का एक दाना तक नहीं है।
अम्मा, एक रोटी दे दो बस।
ऐसा मत बोल मेरे लाल, मैं करती हूँ कुछ, लाती हूँ कहीं से, तू रुक। चांदपुरवा एक छोटा और प्यारा सा गाँव था जहाँ मुश्किल से बीस परिवार रहते थे। लेकिन इस बार गाँव को न जाने किसकी नज़र लगी कि पूरा का पूरा गाँव ही सूखे की चपेट में आ गया। गाँव में ना तो पानी रहा और ना ही अन्न। शुरुआत के कुछ दिन तो सभी ने किसी तरह आपस में मिलकर एक दूसरे का सुख दुख बांट लिया। उस माँ ने अपने बच्चे से रोटी लाने का वादा तो कर दिया था, लेकिन वो अपने लाल के लिए रोटी कहाँ से लाए, यही सोच उसे परेशान कर रही थी। तभी आखिरी उम्मीद लिए वो गाँव के मुखिया हरिलाल के घर की तरफ़ चल पड़ी। मुखिया जी, राम राम।
हाँ बहन, कैसी हो? बताओ क्या बात है?
मुखिया जी, आप तो जानते ही हो कि गाँव में सूखा पड़ा है। मेरे बेटे ने कल से कुछ नहीं खाया है। अगर आप बस एक रोटी दे दो तो मेरा बच्चा कुछ खा लेगा। मदद करो मुखिया जी।
तुम चिंता मत करो बहन, रुको, मैं अभी आता हूँ।
मुखिया फ़ौरन रसोई के अंदर गया और वहाँ से एक बड़ा कटोरा भरकर दाल चावल ले आया। फिर वो कटोरा उस औरत को देते हुए बोला,
गाँव पर भारी आपदा आई है बहन, पर हमें एक दूसरे के साथ मिलकर इस मुसीबत का सामना करना होगा। ठीक है, ये काफ़ी सारा खाना है। जाओ अपने बच्चे को पेट भर खिलाओ और तुम भी खा लेना।
आपका बहुत बहुत उपकार है मुखिया जी। भगवान आपको और आपके परिवार को खुश बनाए रखे। वो औरत खाना मिलते ही बहुत खुश हुई और मुखिया को बहुत सी दुआएँ देकर चली गई। उसके जाते ही मुखिया ने अपने बेटे रवि और उसकी पत्नी रेवती को बुलाया।
रवि, गाँव में पड़ा सूखा अब जानलेवा होता जा रहा है। कुछ करना होगा। लेकिन इसमें हम क्या कर सकते हैं पिताजी? सबकी अपनी अपनी किस्मत है। चलिए आइए, खाना खा लीजिए। नहीं रवि, मैं इस गाँव का मुखिया हूँ। जब तक इस गाँव का एक भी बच्चा भूखा है, मैं खाना नहीं खा सकता। तो आप क्या चाहते हैं पिताजी? हम अपनी सारी संपत्ति इन भूखे नंगों पर खर्च कर दें? इतना सब करने को मैं नहीं कह रहा। मैं तो बस ये चाहता हूँ कि जब तक ये मुश्किल वक्त है, हमें अपने घर की रसोई गाँव के लोगों के लिए खोल देनी चाहिए। बहू रेवती, तुम एक काम करो, घर में काफ़ी अनाज है। तुम गाँव की कुछ और औरतों को साथ ले लो और सबके लिए खाना बनाओ। और जब तक मेरे घर में अन्न का एक भी दाना है, तब तक मेरी रसोई से लोगों का पेट भरना चाहिए।
हरिलाल की बात सुनकर रेवती ने कुछ नहीं कहा और मुँह बनाकर वहाँ से चली गई। हरिलाल ने उसे देखा और वो समझ गए कि रेवती उनकी बात नहीं मानने वाली। पर समस्या ये थी कि मुखिया जिससे कह सकते थे वो उनकी बात नहीं सुनती थी और जो उनके आदेश पर अपनी जान दे दे, उस बहू से वो बात नहीं करते थे।
दरअसल मुखिया के दो बेटे थे, बड़ा रवि और छोटा कवि। मुखिया ने बड़े बेटे रवि की शादी रेवती से करा दी थी, जबकि छोटे बेटे कवि ने कल्पना से उनकी मर्ज़ी के खिलाफ शादी की थी। इसी बात से नाराज़ होकर मुखिया ने कवि और उसकी पत्नी कल्पना को घर से बाहर निकाल दिया था। कवि और कल्पना उसी गाँव में एक छोटे से घर में रहते थे। उधर मुखिया की बात सुनकर, देखिए जी, एक तो पूरे गाँव में सूखा पड़ा है, हम अपने लिए राशन बचा कर रखेंगे या पूरे गाँव की ज़िम्मेदारी उठाएँगे? और ऊपर से ससुर जी कह रहे हैं कि मैं रसोई में सारे गाँव के लिए खाना बनाऊँ। मैं साफ़ साफ़ कह देती हूँ कि मुझसे नहीं हो पाएगा ये।
अरे तुम चिंता क्यों करती हो? मैं खुद ही मना कर दूँगा पिताजी को। वो तो सठिया गए मुझे लगा था कि कवि को अलग कर देने से सारी संपत्ति मेरी हो जाएगी, पर ये तो जाते जाते गरीबों पर सब कुछ लुटाने पर तुले हुए
रवि और उसकी पत्नी रेवती ने मुखिया की बात मानने से इनकार कर दिया। ये बात मुखिया को बहुत बुरी लगी। अब उन्हें चिंता सता रही थी कि गाँव वालों का क्या होगा। तभी गाँव की एक बुढ़िया मुखिया के पास आई। मुखिया, एक रोटी दे दो दो दिन से कुछ नहीं खाया है।
रुको अम्मा, मैं अभी अपनी बहू को कुछ बनाने को बोलता हूँ तुम्हारे लिए। बहू बाहर एक अम्मा आई हुई है, दो रोटी उनके लिए भी बना दो।
देखिए पिताजी, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि ये मेरी रसोई है, ना कि मुफ़्त का कोई लंगर। मुखिया दुखी मन से बाहर आया और बुढ़िया के सामने हाथ जोड़कर बोला,
मुझे माफ़ कर देना अम्मा, मेरी बहू की रसोई में गरीब बुढ़िया के लिए दो रोटी भी नहीं है।
कोई बात नहीं मुखिया, जाने दो।
नहीं अम्मा, तुम एक काम करो, तुम मेरे छोटे बेटे कवि के पास चली जाओ। वो गरीब ज़रूर है पर उसका दिल बहुत अमीर है, वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा।
बुढ़िया मुखिया के कहने पर कवि के घर गई। वहाँ कवि और कल्पना ने बुढ़िया को सम्मान के साथ बिठाकर खाना खिलाया। फिर उसके जाने के बाद, सुनो जी, रसोई में अब बिल्कुल राशन नहीं बचा, अब कल क्या बनाएँगे और खाएँगे?
चिंता मत करो कल्पना, देखना, भोले शंकर ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे। वो गाँव वालों को ऐसे भूखे नहीं मरने देंगे।
कवि और कल्पना ने भोले बाबा को याद किया और फिर वो दोनों सोने चले गए। सुबह जब कल्पना उठकर रसोई में गई तो उसने चीख कर कवि को आवाज़ लगाई, सुनिए जी, जल्दी इधर आइए, जरा देखिए तो।
है, पर पर यह कैसे हो सकता है?
हो ना हो ये ज़रूर भोले बाबा का चमत्कार है। कवि और कल्पना को यकीन नहीं हो रहा था। गरीब कल्पना की रसोई का हर डिब्बा राशन से पूरी तरह भरा हुआ था। ये नज़ारा देखकर कवि और कल्पना ने भगवान के सामने हाथ जोड़े और फिर
कल्पना, हम गरीब हैं तो क्या हुआ? खुद भोले बाबा हमारे साथ हैं। तुम एक काम करो, इस अनाज से पूरे गाँव वालों के लिए खाना बनाओ। मैं तुम्हारी मदद करूँगा और हमारी रसोई से गाँव के हर भूखे तक निवाला पहुंचेगा।
कल्पना ने वैसा ही किया। दोनों पति पत्नी ने पूरे गाँव के लिए खाना बनाया और सबने पेट भरकर उनके घर खाना खाया। ये देखकर कवि और कल्पना बहुत खुश थे। अगले दिन भी वैसा ही हुआ। सुबह उठते ही कल्पना ने देखा कि उसके अनाज के सारे डिब्बे पूरी तरह से भरे हुए थे। अब तो रोज ही कवि के घर में भंडारा लगता और गाँव के सारे लोग उनके यहाँ खाने आते। अब गाँव में कोई भूखा नहीं सोता था। एक दिन रात को कोई अपने कंधे पर बोरा लादे हुए कवि के घर की रसोई में खड़ा था, जिसके आने की आवाज़ सुनकर कवि और उसकी पत्नी कल्पना उठ बैठे थे। कवि उस आदमी के पास गया जिसके कंधे पर एक बोरा था।
कौन है वहाँ? और तुम मेरी रसोई में क्या कर रहे हो?
तब उस आदमी ने कवि से कहा,
गाँव के इस मुश्किल वक्त में ये रसोई और इसका चूल्हा ठंडा मत पड़ने देना बेटा।
इतना कहते ही उस आदमी ने अपने कंधे पर रखा बोरा नीचे रख दिया, जिसमें बहुत सारा अनाज था। कवि ने जब हल्के अंधेरे में उसे देखा तो वो उसके पिता हरीलाल थे। उन्हें देखते ही कवि और कल्पना उनके पैरों पर गिर पड़े। हरीलाल ने दोनों को अपने सीने से लगा लिया और इसके साथ ही कल्पना के घर की रसोई ही पूरे गाँव और हरीलाल की रसोई बन गई।
पिताजी, हम कब तक ऐसे गरीबी में जिएँगे? हमारे दिन आखिर कब बदलेंगे? ज़्यादा परेशान मत हो बेटा, सब ठीक हो जाएगा। नहीं पिताजी, हमने गरीबी में अपना पूरा बचपन गुजार दिया। अब कल हम दोनों भाइयों की शादी हो जाएगी तो हमारी माँ ने जितने कष्ट सहे, क्या वही दुख हमारी पत्नी भी सहेगी? और दूसरी बात यह कि अब आपकी भी उम्र हो रही है, आप कब तक खेती कर पाओगे? तो क्या चाहते हो तुम? पिताजी, हम दोनों भाइयों ने बारहवीं पास कर ली है। अब हम दोनों शहर जाएँगे और वहीं कुछ काम धंधा ढूंढेंगे, और जैसे ही काम जम जाएगा, आपको भी अपने पास बुला लेंगे। क्यों सुनील, तेरी भी यही राय है क्या? पिताजी अब भैया कह रहे हैं तो ठीक ही कह रहे होंगे। ठीक है फिर, जब तुम दोनों ने विचार कर ही लिया है तो फिर जाओ और अपनी ज़िंदगी बनाओ।
ये कहानी है मनीलाल और उसके दो बेटों, अनिल और सुनील की। मनीलाल गाँव में रहकर खेती करता था। ज़मीन ज़्यादा नहीं थी तो मनीलाल की आर्थिक स्थिति भी ठीक नहीं थी। कुछ दिनों बाद अनिल और सुनील मनीलाल के पैर छूकर शहर के लिए निकल पड़े। वक्त गुजरता है और एक दिन अचानक मनीलाल की पत्नी सुधा का निधन हो गया। माँ के निधन की बात सुनकर दोनों बेटे शहर से दौड़े चले आए।
ये कैसे हो गया पिताजी? <laughs> आपने हमें खबर क्यों नहीं की? हम तो माँ से मिल भी नहीं पाए। अब क्या बताऊँ बेटा, अचानक ही उसके सीने में दर्द हुआ और फिर वो चली गई। पिताजी, अब आप अकेले रह गए हैं, यहाँ कौन आपके लिए रोटियाँ बनाएगा? आप आप मेरे साथ घर चलो। नहीं नहीं पिताजी, मैं बड़ा हूँ, आप मेरे पास चलो, मेरे साथ रहो। मेरे बच्चों, इस घर में तुम्हारी माँ की यादें बसी हैं। जब तक मेरे हाथ पैर चल रहे हैं, मैं यहीं रहूँगा।
मनीलाल की बात मानकर अनिल और सुनील माँ का अंतिम संस्कार करने के बाद वापस शहर चले आए। उधर मनीलाल वाकई में अकेले पड़ गए थे। अब वो अपने लिए खुद रोटी बनाते और खेती करते, पर गुजरते वक्त के साथ मनीलाल की सेहत और हिम्मत दोनों जवाब देने लगी और फिर
अब शायद मुझे मेरे बच्चों की बात मान लेनी चाहिए। ना तो अब मुझसे खेती होती है और ना ही मैं अपने लिए रोटी बना पाता हूँ। एक काम करता हूँ, अनिल को चिट्ठी लिखता हूँ।
मनीलाल ने अपने बड़े बेटे अनिल को चिट्ठी लिखी और उसमें लिखा कि वो आकर उसे अपने साथ ले जाए। कुछ दिनों बाद अनिल अपनी गाड़ी से गाँव आया।
पिताजी, कहाँ हो आप? लो मैं आ गया। अब आप चलो मेरे साथ। आ गया। बड़े दिन लगा दिए तूने बेटा। हाँ वो पिताजी थोड़ा काम में फंस गया था। अब चलो जल्दी, देर मत करो। अच्छा रुक तो सही, अपना सामान बाँध लूँ। कैसा सामान? यहाँ है क्या? आप तो बस मेरे साथ चलो, छोड़ दो ये सब यहीं। आप मेरे घर चलो, वहाँ सब कुछ है आपके लिए। और हाँ वो देखो, मैं अपनी नई गाड़ी।